हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो दोस्तों आज हम गेहूं के आटे और हरी सब्जियों को मिक्स करके बहुत ही आसानी से घर में ये रेसिपी तैयार करेंगे। आप एक बार इसे घर में बना लेंगे ना तो गारंटी है मेरी कि आप बाज़ार से कभी भी इस नाश्ते को नहीं लेकर आएंगे, इस ब्रेकफास्ट को नहीं लेकर आएंगे, इस रेसिपी को नहीं लेकर आएंगे। तो एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले देखिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी गेहूँ का आटा लिया है और एक कटोरी मैदा लिया है। आप चाहे तो पूरा गेहूं के आटे का बना सकती हैं या पूरा मैदे का भी बना सकती हैं, लेकिन आज हम दोनों मिक्स करके बनाएंगे, जो काफ़ी हेल्दी भी बनेगा और बढ़िया भी बनेगा। इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, स्वाद के अनुसार नहीं, स्वाद से थोड़ा सा कम नमक डालेंगे। एक चम्मच डालेंगे रिफाइंड ऑयल। आप यहाँ पर कोई भी ऑयल ले सकती हैं, आप जो भी ऑयल खाती हूँ आप वो ऑयल लीजिएगा। अब इसे अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे इस तरह से, जिससे कि जो हमारा तेल और नमक है ना वो अच्छे से मिक्स हो जाए। और थोड़ा सा दबा दबा कर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब पानी की सहायता से थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे एक सख्त आटा तैयार करेंगे। जी हाँ, एकदम हार्ड आटा आप तैयार कीजिएगा, आप लूज़ नहीं कीजिएगा, नहीं तो फिर हम जो रेसिपी आगे बनाएंगे वो हमसे बनेगा नहीं। इसलिए आप कोशिश कीजिएगा कि आटा थोड़ा सा सख्त ही रहे। सख्त का मतलब कि एकदम बहुत सख्त नहीं कि वो हाथों से बेले नहीं और मतलब लोई भी ना बन पाए, ऐसा नहीं। बस सख्त आटा तैयार करना है, जिससे हम रोटी बनाते हैं उसे कड़ा आटा। देखिए इस तरह से। अब इसे ढककर एक तरफ रख देते हैं। अब यहाँ पर एक पैन लेते हैं। पैन में हम यहाँ डालेंगे थोड़ा सा तेल। मैं यहाँ सरसों का तेल यूज़ करती हूँ, हम लोग रिफाइंड ऑयल नहीं खाते हैं, सरसों का तेल खाते हैं सब्जियों को भूनने के लिए या बनाने के लिए। तो आप यहाँ पर कोई भी तेल डाल लीजिएगा। अब इस रेसिपी में देखिए लहसुन, हरी मिर्च और अदरक ये एकदम ज़रूरी है। आप ये रेसिपी बनाइएगा ना तो इसमें आप लहसुन और अदरक ज़रूर डालिएगा, तो ये रेसिपी काफ़ी स्वादिष्ट बनेगा। तेल जब हल्का गर्म हो जाए तब इसमें इस, इन सभी को डालकर और थोड़ा सा चटकाएंगे, जिससे हल्का सा कलर इसका चेंज हो जाए, थोड़ा सा ये पक जाए, बस इससे ज़्यादा नहीं। हमने बीस तीस मिनट इस सॉरी सेकंड पका लिया है। और पकाकर ये देखिए मैंने पत्ता गोभी इसे बारीक चॉप कर लिया है। आप चाहें तो चक्कू से बारीक बारीक चॉप कर लीजिएगा या आपके पास चॉपर हो उससे भी कर सकती हैं। थोड़ा सा यहाँ पर मैंने लिया है एक कटोरी गाजर, इसे भी मैंने चॉपर से चॉप कर दिया है। ये मेरे पास प्याज का पत्तियाँ थी हरी वाली, ये भी मैंने डाल लिया है। आपके पास हो तो डालिएगा, यदि नहीं हो तो इसके बगैर भी आप बना सकती हैं। और शिमला मिर्च, इसको भी मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। और ये है प्याज, प्याज भी एक कटोरी लिया है, यानी कि सभी की मात्रा बस आप कुछ ज़्यादा या कुछ कम करके आराम से इसको बना सकती हैं। यदि इसमें से कोई एक चीज़ ना हो तो आप उसके बगैर भी बना सकती हैं। अब इन सभी को यहाँ पर जो फ्लेम है वो हाई करके इन सभी को चलाएंगे।
जब तक कि ये नरम ना हो जाए। देखिए थोड़े से नरम हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च का पाउडर इसमें डालना बहुत ज़रूरी है कि इस रेसिपी में काली मिर्च डालेंगे ना तो ये काफ़ी स्वादिष्ट लगता है। तो आप काली मिर्च ज़रूर डालिएगा, कूट कर डालिएगा या पाउडर है वो डालिएगा, जो भी है आपके पास वो डालिएगा। अब इसमें नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। देखिए सब्जियां हमारी इस समय बहुत ज़्यादा है तो ऐसा लग रहा है कि इसमें ढेर सारा नमक पड़ेगा, लेकिन जैसे ही हम नमक डालेंगे ना तो ये पानी छोड़ेगा, तो ये सब्जियाँ बैठ जाएंगी। तो नमक आप उसी के हिसाब से डालिएगा। नमक हरी सब्जियों में आप डालेंगे ना तो ये क्या होता है कि पानी छोड़ने लगता है और वो बैठ जाता है, कम उसकी मात्रा जो है वो कम हो जाती है। तो थोड़ा सा आप इस चीज़ पर ज़रूर ध्यान दीजिएगा, केयर कीजिएगा। अब नमक डालकर इसको हाई फ्लेम पर ही भूनेंगे। लो फ्लेम पर भूनिएगा तो बहुत पानी छूटेगा। देखिए पानी छूटना शुरू हो गया ना, तो इसीलिए आप लो फ्लेम पे नहीं कीजिएगा, हाई फ्लेम पे कीजिएगा। हाई फ्लेम पे पानी कम सूखता है, सॉरी कम निकलता है और ये जल्दी जल्दी सूख भी जाता है। अब इसी तरह से हमने पानी सुखा लिया है। सुखा कर देखिए हमारा जो ये फीलिंग है ये तैयार हो गई है। अब इसे एक तरफ रख देते हैं ढक के, और हमने जो ये आटा गूँथा है ना, आटा को एक बार फिर से मार लेते हैं जिससे कि ये चिकना हो जाए। और हमने गेहूं का आटा डाला था, मैदा डाला था, वो भी अच्छे से फूल गया है और ये देखिए सख्त आटा तैयार हो गया है। अब छोटी सी लोई लेंगे, लेकर इसे बेलेंगे। आपको बेलना कितना बड़ा है ये आपके अकॉर्डिंग है या आपके अनुसार है, आप जितना बड़ा बनाना चाहें बना सकती हैं, या आप पूरी के जैसा इस आटे को बेलिएगा। बहुत अधिक पतला भी नहीं बेल बेलिएगा और बहुत अधिक मोटा भी नहीं बेलिएगा। वैसे तो ये मार्केट में बहुत पतला पतला ही मिलता है, लेकिन यदि आप उतना पतला नहीं बेल सकती हैं तो बस साधारण जैसे हम पूरी बेलते हैं ना, उससे हल्का पतला भी आप बेल सकती हैं। आटा हमारा सख्त है इसलिए इसको बेलने में कोई परेशानी नहीं है। आप सूखा आटा लगाकर इसे आराम से बेल कर तैयार कर सकते हैं। देखिए इस तरह से मैंने पूरी के जैसा बड़ा बड़ा थोड़ा सा ले लिया है। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसको क्या करना है। जी हाँ, आज हम बना रहे हैं मोमोज़। अभी तक तो आपने समझ ही लिया होगा कि क्या बन रहा है। आज हम momos बना रहे हैं, वो भी हेल्दी, पूरा मैदा का नहीं बना रहे हैं, हम बना रहे हैं आटे और मैदे को मिक्स करके, जिससे कि ये हेल्दी भी हो गया है। अब देखिए छोटे छोटे प्लेट डालकर इसमें एक से दो चम्मच मैंने फिलिंग डाल दी है और डालकर छोटी छोटी प्लेटेस बनाकर हमने इसको इस तरह से बंद कर दिया है। देखिए कितना है ना आसान, ये देखिए बन गया हमारा। बस इसी तरह से मैं आपको दूसरा भी बताती हूँ। ये आप दूसरे डिज़ाइन से भी बना सकती हैं, दूसरे स्टाइल से भी बना सकती हैं। ये बनाना तो बहुत ही आसान है, तो बस तुरंत बन जाता है। आप इस तरह से जैसे गुजिया बनाते हैं ना वैसे बना लीजिएगा और बनाकर इसको अच्छे से इस तरह से दबा दीजिएगा। ये वाली जो डिज़ाइन है ये बहुत जल्दी बन जाती है, इसमें बहुत अधिक मेहनत नहीं लगता है। अब इसी तरह छोटे छोटे प्लेट्स डालकर आप इसको बना सकती हैं। देखिए बस बन गया, तैयार हो गया है ना, कितना आसान।
ये देखिए एक और मैंने बनाया है, ये भी आपको दिखाती हूँ। एक और मैं आपको दिखाती हूँ कि वो कैसे बनेगा, वो उस इन सभी से आसान है। ये देखिए ये जो मैंने बनाई है ना, ये आपको मैं दिखाती हूँ कि कैसे बनाना है। बस एक पूड़ी लेनी है और लेकर इसमें फिलिंग भरनी है। फिलिंग आप कम या ज़्यादा भर सकती हैं। अब देखिए इस तरह से हमने पलट दिया है और पलट कर इसके एक किनारे को लेकर दूसरे किनारे के साथ इस तरह से चिपका लेंगे। बस हो गया है ना, बहुत ही आसान। तो आप इसे घर में आराम से ट्राई कर सकती हैं। ये बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाता है, तो आपको बनाने में बिल्कुल भी मेहनत नहीं है। आप इसे आराम से अपने घर में बना सकती हैं। और उधर मैंने पानी गर्म करने के लिए कढ़ाई में रख दिया है और ऊपर मैंने डाल दिया है छन्नी। आपके पास यदि स्टीमर हो तो आप उसमें भी बना सकती हैं, लेकिन हम लोगों के घर में अधिकतर घरों में हम ये छन्नियाँ ही होती हैं जिसे हम आराम से बना लेते हैं। अब छन्नी को रख देंगे पानी के ऊपर। अब इसके ऊपर हमने जो बना के रखी है ना, तैयार करके रखी है इस मोमोज़ को, अब इसके ऊपर डाल देंगे। छन्नी के ऊपर आप हल्का सा तेल से ग्रीस कर दीजिएगा जिससे कि ये नीचे से चिपके नहीं। अब देखिए हमने डाल दिया है, डालकर इसे ढक देंगे। आप इसे आठ से दस मिनट तक ढककर पकाइएगा जिससे कि अच्छे से पक जाए। और एक बार आप आठ मिनट के बाद इसे ढककर ढककर निकाल कर देख लीजिएगा कि हमारा जो है ये आटा है ये पका है कि नहीं। यदि आटा आपका पक जाएगा तो ये ट्रांसपेरेंट दिखाई देगा। देखिए कितना ये ट्रांसपेरेंट दिखाई दे रहा है। हमने बहुत अधिक पतला नहीं बेला था, लेकिन देखिए कितना ये अंदर अंदर की फीलिंग बाहर से दिखाई दे रही है। दिख रहा है ना आपको? ये देखिए बस मोमोज हमारा तैयार है। चटनी भी मैंने मोमोज़ की बनाई है, इसकी भी रेसिपी मैं शेयर करूंगी आप लोगों के साथ। तो आप लोग मेरी ये जो मोमोज़ की रेसिपी है इसे आप लोगों ज़रूर पूरा का पूरा देखिएगा। और आप सभी को यदि मेरा वीडियो थोड़ा भी पसंद आ रहा होगा तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। आटा यदि आपका सख्त नहीं गुथा हुआ है और आपने थोड़ा सा गीला गुथा है तो आप उसे क्या कीजिएगा कि फ्रीज में रख दीजिएगा दस मिनट के लिए या आधे घंटे के लिए, तो आटा आपका सख्त हो जाएगा और बेलना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो आप सभी को एक बार फिर से धन्यवाद। आप सभी मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत।